हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। साथियों आज की डेट है 16 अगस्त 2022 और 16 अगस्त 2022 IT second year के जो एग्जाम हुए सीबीटी, उसका आंसर की लेके आ चुके हैं। ये जो आंसर की है फर्स्ट शिफ्ट का है, ध्यान रखिएगा। 2nd शिफ्ट को आपको कल सुबह में देखने को मिलेगा, क्योंकि 2nd शिफ्ट के अभी जो आईटीआई के छात्र हैं वो एग्जाम दे रहे हैं और जो छात्रों का फर्स्ट शिफ्ट में एग्जाम था, कुछ छात्रों ने मुझे इसका यहाँ पर नीमी से क्वेश्चन भेजा कि सर नीमी से ये क्वेश्चन मैच कर रहा था, ये क्वेश्चन आज की डेट में पूछा गया था। तो सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पर कवर कर लिया है जो परीक्षा में पूछे गए। जो छात्र अभी एग्जाम नहीं दिए वो इस प्रश्न को देखकर आसानी से तैयारी कर सकते हैं किस तरह की परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 नंबर पूछा गया था कि सिलिकॉन सामग्री में रोधिका वोल्टेज का कारण क्या है। साथियों रोधिका वोल्टेज का कारण क्या होता है, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका आपको यहाँ पर आंसर बताना था। देखिए इसमें जो छात्र ऑप्शन नंबर ए मारे होंगे अर्थात कम परमाणु संख्या, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, क्योंकि रोधिका वोल्टेज का यहाँ पर जो रीजन होता है वो कम परमाणु संख्या ही होता है। तो यहाँ पर साथियों आपका जो सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, जिसमें साथियों अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि ड्राइव में आउटपुट चरण में उपयोग किए जाने वाले पावर इलेक्ट्रॉनिक घटक का उन्नत संस्करण कौन सा होता है, एफईटी या यूजेटी या एससीआर या आईजीबीटी। तो साथियों इसमें जो आपका होता है आईजीबीटी होता है। डी ऑप्शन आपका क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाने के लिए किस डोपिंग सामग्री का उपयोग किया जाता है। ए ऑप्शन बोरान का, बी ऑप्शन आर्सेनिक का, सी ऑप्शन एंटीमनी का, डी ऑप्शन फास्फोरस का। तो साथियों इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, जिसमें बोरान का उपयोग किया जाता है। किसका? बोरान का। ऑप्शन नंबर ए हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि एससीआर का कौन सा चतुर्थांश प्रचालन रिवर्स बायसिंग में भारी करंट देता है। ए ऑप्शन पहला चतुर्थांश, बी ऑप्शन तीसरा चतुर्थांश, सी ऑप्शन चौथा चतुर्थांश और डी ऑप्शन है दूसरा चतुर्थांश। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर, जो कि तीसरा चतुर्थांश। इसको आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ऐसे आप केवल जान लीजिए आंसर के तौर पे कि यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीसरा चतुर्थांश। इसके बारे में मैंने जब लाइव क्लास लिया था उसके इसके बारे में फुल डिटेल्स में बताया था, तो आप जाकर वो वीडियो देख लीजिएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि कौन सा मल्टी वाइब्रेटर आउटपुट से दोहरावदार पल्स वेव पैदा करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो साथियों इसमें आपका होता है एक अस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर, जो कि ऑप्शन में आपका ए ऑप्शन दिया गया है। तो ये हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं साथियों अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि बिंदु संपर्क विकसित डिफ्यूजन और मिश्र धातु जंक्शनों के तरीकों का उपयोग करके किस उपकरण का निर्माण किया जाता है। ए ऑप्शन प्रेरकत्व का, बी ऑप्शन प्रतिरोधक का, सी ऑप्शन संधारित्र का, डी ऑप्शन ट्रांजिस्टर का। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर ट्रांजिस्टर का। डी ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। और किसी भी क्वेश्चन में आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो, आपको लगता है कि इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको जानकारी मिल जाएगी। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जे एफ ई टी की तुलना में मोसफेट के धारा नियंत्रण में क्या अंतर है। यहाँ पर अंतर पूछा जा रहा है कि इसका अंतर क्या होता है। तो इसका अंतर ये होता है, जो जंक्शन होता है उसमें जंक्शन के बजाय हम इंसुलेटेड परत का उपयोग करते हैं, ये सबसे बड़ा यहाँ पर इसका अंतर है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल मैच कर रहा है, ए ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन ये पूछा गया था और शायद मैंने सुबह में वीडियो आपको दिया था, जो कि इस क्वेश्चन को मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखा था। ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कंट्रोल पैनल वायरिंग में वायरिंग एसेसरीज का क्या नाम है। यहाँ पर जो वायरिंग एसेसरीज दिखाया जा रहा है इसका नाम पूछा जा रहा है। तो आप चित्र को ध्यान से देख लीजिएगा, इसको बोला जाता है डिन रेल। और यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन मैच कर रहा है वो ऑप्शन नंबर ए मैच कर रहा है, बिल्कुल। चलिए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि पैनल बोर्ड में कौन सा डिवाइस ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से बचाता है। A option isolating switch, B option समय देरी रिले और सी ऑप्शन है आपका थर्मल अतिभार रिले और यहाँ पर डी ऑप्शन है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। तो इसमें जो यहाँ पर बचाता है साथियों उसको बोला जाता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, जो कि ऑप्शन में आपको डी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कंट्रोल मतलब कि एक कंट्रोल पैनल वायरिंग में पीवीसी चैनल का उपयोग किया है। ए ऑप्शन एमसीबी लगाना या बी ऑप्शन रिले लगाना या सी ऑप्शन बिजली के तारों और सुरक्षा के लिए रास्ता और डी ऑप्शन दिया गया कि डबल डेक सीरो का संयोजन लगाना।
तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, इसमें आपका जो सही ऑप्शन मैच करे ऑप्शन नंबर सी मैच करे, क्योंकि बिजली के तारों और सुरक्षा के लिए रास्ता प्रदान करना इसका उपयोग इसके लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल मैच करा है, सी ऑप्शन हम क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर मारेंगे, मिला लीजिएगा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इकसठ पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि डीसी मोटर की गति की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है। एन बराबर ई बी अपान फाई का, या एन बराबर फाई अपान ई बी का, या एन बराबर ई बी इंटू फाई अपान एक सौ बीस का, या एन बराबर ई बी इंटू फाई अपान यहाँ पर एक साठ का। तो देखिए यहाँ पर आपका जो सही मैच करा है, जो यहाँ पर सूत्र में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एन बराबर ई बी अपान फाई ही देखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पर मारेंगे option number A correct answer. आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, जिसकी अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि डीसी मोटर में करंट की दिशा किस नियम से ज्ञात करते हैं। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा साथियों, हमेशा ये ज्ञात करते फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम से, और यहाँ पर जो हमारा सही मैच कर रहा है वो ऑप्शन नंबर डी मैच कर रहा है, तो डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को, जिसमें पूछा जा रहा है कि कौन सी कुचालक सामग्री श्रेणी बी के कुचालक की है। तो श्रेणी बी के अंतर्गत जो आती है वो फाइबर ग्लास आता है, और यहाँ पर हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल मैच करा है, तो सी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं साथियों अगले क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर नब्बे को। ये भी आपका कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। इसमें कहा जा रहा है कि डीसी शंट मोटर के सात तीन पॉइंट स्टार्टर में नो लोड या नो बोल्ट कॉयल कैसे जुड़ा होता है। नो बोल्ट कॉयल मतलब एनबीसी की बात करें, नो बोल्ट कॉयल की, तो ये जो आपका जुड़ा होता है साथियों, ये जुड़ा होता है शंट फील्ड के साथ श्रेणी में, और यहाँ पर आपका डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 102 को देखिए, जिसमें साथियों पूछा जा रहा है कि डीसी मोटर के लिए स्टार्टर की क्या आवश्यकता है, मतलब कि स्टार्टर का प्रयोग क्यों किया जाता है डीसी मोटर में। तो देखिए आर्मेचर करंट को सीमित करने के लिए डीसी मोटर में स्टार्टर की आवश्यकता होती है। तो हम कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर डी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों अगले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर 107, जिसमें पूछा जा रहा है कि भारी भार के अचानक भारित करने के लिए किस प्रकार की डीसी मोटर का उपयोग किया जाता है। शंट मोटर का, या श्रेणी मोटर का, या विभेदक यौगिक मोटर्स का, या डी ऑप्शन है संचयी यौगिक मोटर्स का। तो साथियों यहाँ पर सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी संचयी यौगिक मोटर्स का, नोट कर लीजिएगा। डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 117 पे। ये भी क्वेश्चन आपका सवाल टाइप का है। इसमें पूछा गया था कि रिट्रोग्रेसिव वेव वाइंडिंग के लिए औसत पिच वाई ए की गणना करें यदि आर्मेचर कंडक्टर की संख्या 14 स्लॉट है और इसकी संख्या 7 है। तो इसमें यहाँ पर देखिए वाई पिच के लिए यहाँ पर पहले 4 से भाग दिया जाता है, उसके बाद ये जो मान निकलता है उससे उसमें क्या करते हैं 3 से भाग देते हैं। तो आप इसको देख के देखिएगा। वैसे मैंने इस सवाल आपको बता दिया है, तो दोबारा यहाँ पर जो छात्र देख रहे होंगे आसानी से इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। जाकर आप देख लीजिएगा लाइव क्लास में आपको इसका आंसर देखने को मिल जाएगा। पूरी डिटेल्स में मैंने इसकी जानकारी दी गई, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 125 देखिए, इसमें कहा जा रहा है कि थ्री कला स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर की स्लिप गति अर्थात एनएस की गणना करने का सूत्र क्या है। तो देखिए इसका गणना करने का सूत्र होता है एनएस बराबर एनएस माइनस एनआर होता है, ठीक है, स्लिप के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर। और जब यहाँ पर प्रतिशत पूछा जाता है तो हम क्या करते हैं, 100 से गुणा कर देते हैं। तो यहाँ पर ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 148 पे, जिसमें साथियों ये भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कहा जा रहा है कि 50 हर्ट्ज की आवृत्ति पर 6 ध्रुवों वाले एसी थ्री कला प्रेरण मोटर की तुल्यकालिक गति क्या है। देखिए इसको मैंने लगाने का कई बार आपको बताया है, जो कि ए आपका जो सूत्र होता है एन एस बराबर एक सौ बीस एफ अपान पी होता है। तो यहाँ पर 120 की जगह आप 120 रहने दीजिए, एफ का मान 50 दिया गया तो 50 रख देंगे, पी का मान कितना दिया गया 6 दिया गया। इसको करके देखिए कितना आ जाएगा, 1000 आएगा और 1000 जो हमारा मैच करा है ऑप्शन नंबर बी मैच करा है, बिल्कुल सही हो जाता है option number B correct answer. आगे बढ़ते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 168 पे। ये भी क्वेश्चन आपका कई बार पूछा गया है कि स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर में टाइमर का कार्य क्या है। टाइमर का कार्य होता है साथियों स्टार से डेल्टा में बदलना, और यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन दिया गया वो सी ऑप्शन दिया गया, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 192 पे। ये आपका एक वाइंडिंग है और इस वाइंडिंग का नाम पूछा गया था, तो इसको बोला जाता है तिरछी वाइंडिंग, ध्यान रखिएगा। और एक और आपकी वाइंडिंग होती है जिसको डायमंड वाइंडिंग के नाम से जाना जाता है, तो वो आपका इसी तरह होता है, लेकिन थोड़ा सा ये जो होता है आपका साइड का ये आपका इस तरह खड़ा रहता है। तो यहाँ पर ये जो आपका दिया गया इसको हम तिरछी वाइंडिंग बोलते हैं। ये ऑप्शन दिया गया बिल्कुल करेक्ट आंसर।